सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से NPS me Bina Password Ke पहली बार लॉगिन कैसे करते हैं वह हम आपको लाइव करके दिखाएंगे। तो मेरा आप सबसे निवेदन है कि आप वीडियो को अंत तक देखें, जिससे कि सारी प्रक्रिया को आप बहुत ही आसानी से स्टेप बाय स्टेप समझ सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग अपने फ़ोन की स्क्रीन पर आते हैं और प्ले स्टोर ऐप पर क्लिक करते हैं। जैसे ही प्ले स्टोर एप्लीकेशन पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मेरे सामने आता है। तो हम लोग सर्च बार में NPS टाइप करेंगे। जैसे हम लोग NPS टाइप करते हैं तो आप सब लोग देख रहे हैं कि इस तरह का इंटरफेस सामने खुल के आया है। तो आप लोग देखिए यहाँ पे इंस्टॉल लिखा हुआ है, तो हम लोग यहाँ पर इंस्टॉल बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में हम लोग एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे। जैसे ही हम लोग इंस्टॉल बटन पे क्लिक करते हैं तो हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल होने लगता है। जैसे ही एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद हम लोग स्टेप बाय स्टेप सारी प्रक्रिया को बहुत ही आसानी से समझेंगे। एप्लीकेशन मेरा इंस्टॉल हो चुका है, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब हम लोग इसको ओपन करते हैं तो आप लोग देखिए, जब हम NPS एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस मेरे सामने आएगा। तो कुछ परमिशंस मांगेगा तो हम लोग इसको अलाउ कर देंगे। जैसे हम परमिशन अलाउ करेंगे तो इस तरह का पेज मेरे सामने खुल कर आएगा। तो जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं, यहाँ पर लॉगिन सेक्शन लिखा हुआ है, कंट्रीब्यूशन है, और ये हिंदी का मतलब है इस एप्लीकेशन को आप किस लैंग्वेज में यूज़ करना चाहते हैं आप उस लैंग्वेज में यूज़ कर सकते हैं। तो जैसा कि हमने आपको बताया है कि NPS me Bina Password Ke पहली बार लॉगिन कैसे करते हैं, तो हम आपको इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें अपना प्रैन नंबर पता करना है। अगर आपके पास प्रैन किट नहीं है, प्रैन का मतलब परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर, अगर आपको लेखा विभाग से प्रैन किट हार्ड कॉपी में नहीं रिसीव हो पाई है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप सबका जो भी कंट्रीब्यूशन होता होगा उसकी सारी डिटेल आपकी मेल आईडी पर आ जाती होगी। उस मेल आईडी पर सारा कुछ आपका जितना कंट्रीब्यूशन हुआ है, PRAN number, tier one, tier two, tier one account में जो भी कंट्रीब्यूशन हो रहा है वो सारा कुछ शो होगा। तो चलिए हम लोग अपनी मेल आईडी को ओपन करते हैं।
हम लोग अपने फ़ोन में अपना जीमेल ओपन करेंगे। जैसे ही हम लोग जीमेल ओपन करते हैं तो आप लोग देखिए यहाँ पर ये देखिए सी आर ए करके, सी आर ए करके एक आपको मेल मिली हुई होगी। ये देखिए इसमें आपका ये देखिए जो प्रान नंबर है, यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे ये प्रान नंबर दिया हुआ है और आप लोग इसको ही डाउनलोड करना। इस सी आर ए वाले उस पर क्लिक करेंगे, ये देखिए लिखा है monthly transaction statement of your N P S. ये देखिए यहाँ पे account for the period of एक नवंबर 2022 टू 30 नवंबर 2022, मतलब एक एक महीने का जो भी कंट्रीब्यूशन होता है वो मेरा ईमेल के माध्यम से प्राप्त हो जाता है। तो हम लोग नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं और आप लोग देख रहे होंगे ये पीडीएफ नीचे दी हुई है, ये पीडीएफ दे रखी है। तो हम लोग इस पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे। जब इस पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे तो हमें इस पीडीएफ में प्रान नंबर मिल जाएगा। हम लोग इस पीडीएफ पर क्लिक करते हैं। जैसे ही पीडीएफ पर क्लिक करते हैं वैसे ही हमारे फ़ोन में पीडीएफ डाउनलोड हो चुकी है और ओपन करते हैं। इसमें क्या है, ये जो पीडीएफ आती है इसकी ये जो है प्रोटेक्टेड होती है, पासवर्ड प्रोटेक्टेड होती है। तो हम लोग बताएंगे कि इस पीडीएफ को आप लोग कैसे ओपन करेंगे। जैसे कि आप मानिए आपका नाम है राखी और आपकी डेट ऑफ बर्थ है पाँच जुलाई उन्नीस सौ चौरासी। तो आप क्या करेंगे, जो आपके नाम के पहले चार शब्द हैं, पहले चार शब्द, जैसे राखी मेरा नाम है, उस नाम के पहले चार शब्द आर ए के एच, ये चार शब्द लिखेंगे। ये मैंडेटरी नहीं है ये सब अपर केस में लिखे जाएं, ये लोअर केस में लिखे जाएंगे, सब छोटे अल्फ़ाबेट में। उसके बाद में जो डेट ऑफ बर्थ है पाँच जुलाई पाँच सात उन्नीस सौ चौरासी, तो आपकी जो डेट है जैसे जीरो पाँच फिर जीरो सात, तो पासवर्ड हमारा हो गया आर ए के एच जीरो पाँच जीरो सात। इसमें ईयर काउंट नहीं करते हैं, डेट और मंथ काउंट करते हैं। तो हम लोग इस फाइल में पासवर्ड को एंटर करते हैं। ये देखिए हमने जैसे ही पासवर्ड एंटर किया मेरी फ़ाइल ओपन हो गई है। और इस फाइल में आप लोग देख सकते हैं, इस फाइल को हम जूम करते हैं और इस फाइल में आप लोग अच्छे से देख सकते हैं कि यहाँ पे देखिए प्रान नंबर बहुत साफ-साफ नज़र आ रहा है। ये देखिए प्रान नंबर लिखा हुआ है। आप लोग इस फाइल से अपना प्रान नंबर प्राप्त कर सकते हैं। जब आपको प्रान नंबर मिल जाएगा तो आप लोग एप्लीकेशन के थ्रू बहुत ही आसानी से ओटीपी के माध्यम से लॉगिन कर सकते हैं। तो आप लोग इस प्रान नंबर को कहीं भी किसी एक सादा पेपर पे आप लोग लिख लीजिए।
हम लोग वापस बैक अपने एप्लीकेशन पर चलते हैं। इस पर अब हम लोग इस पेज पर आ जाते हैं। तो यहाँ पर हम लोग, आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पे लॉगिन सेक्शन लिखा हुआ है। इस लॉगिन सेक्शन पे हम लोग क्लिक करते हैं। जैसे ही लॉगिन सेक्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए प्रान नंबर और पासवर्ड मांग रहा है। तो मेरे पास प्रान नंबर आ चुका है, तो हम लोग प्रान नंबर टाइप करेंगे। हमने प्रान नंबर टाइप कर दिया है, हमें पासवर्ड नहीं पता है। तो जो हमने एनपीएस का फॉर्म भरा होगा, मैंने उसमें अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दे रखी है। ईमेल आईडी दे रखी थी, इसीलिए मुझे उस मेल आईडी पे मेल प्राप्त हुई और मेरा मोबाइल नंबर भी लिंक है। तो हम लोग अपने ओटीपी के माध्यम से लॉगिन करेंगे। तो यहाँ पर क्या करेंगे, पासवर्ड मुझे नहीं पता है, मैंने प्रान नंबर भर लिया है। इसके बाद हम लोग यहाँ पे सीधे जाएंगे, लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने जैसे करेंगे तो प्लीज़ एंटर पासवर्ड मांगेगा, तो हम लोग यहाँ पर रीसेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। जैसे ही रीसेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे, मेरे सामने दो चीज़ खुल के आएंगे, एक यूजिंग सीक्रेट क्वेश्चन, एक यूजिंग ओटीपी। इसमें हम लोग क्या करेंगे, ओटीपी के माध्यम से लॉगिन करेंगे। तो हम लोग ओटीपी सेक्शन पे क्लिक कर देते हैं। तो इस तरह का पेज ओपन होकर आ रहा है। तो हम लोग यहाँ पर पहले लिखा इंटर प्रान, हम लोग यहाँ पे है और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ मांग रहा है। जो हमारी डेट ऑफ बर्थ है उसको हम एंटर कर लेंगे। और यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे न्यू पासवर्ड और कंफर्म न्यू पासवर्ड आ रहा है। तो आपको यहीं से एक नया पासवर्ड बनाना है। तो हम लोग एक नया पासवर्ड बनाते हैं। नया पासवर्ड बनाने के लिए हमें किन बातों का ध्यान रखना है वो मैं बता रहा हूँ। इसमें आपकी न्यूमेरिक डिजिट, अल्फ़ाबेट और स्पेशल कैरेक्टर सारे यूज होंगे। तो हम लोग अपना पासवर्ड जनरेट करते हैं। पासवर्ड हमें ऐसे बनाना है जैसे A B C at the rate one two three, इसमें सारी चीज़ें कवर होनी चाहिए। उसके बाद में कैप्चा एंटर कीजिए, थ्री प्लस टू यहाँ पे फाइव लिख दीजिए। उसके बाद में जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप लोग जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, जो मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस पर एक ओटीपी आ जाएगा। ये देखिए मेरे नंबर पे ओटीपी आ चुका है और इसको हम लोग यहाँ पे फिल करते हैं। ओटीपी हमने फिल कर लिया है और सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पर इस तरह का एक इंटरफेस आ गया है। इसमें acknowledge number, PRAN number, subscribe date of birth, time stamp सारी चीज़ें आ गई हैं। इसको हम लोग बैक बटन पे क्लिक कर देंगे और हम लोग मेन पेज पर वापस आ जाएंगे। हमने जो पासवर्ड बनाया है अब उससे हम लोग यहाँ पे डाल करके लॉगिन करेंगे। जैसे लॉगिन करेंगे तो हम लोग अपना प्रान नंबर फिल करेंगे।
हमने प्रैन नंबर और पासवर्ड को इसमें एंटर कर लिया है। उसके बाद हम लोग लॉगिन सेक्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन करेंगे तो आप लोग देख रहे होंगे बहुत ही आसान स्टेप्स में हम लोगों ने अपने एनपीएस एप्लीकेशन में लॉगिन हो गए हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये हमारा टीयर वन है और इसमें आपकी कितनी कंट्रीब्यूशन आ चुका है, आपका नाम, आपका प्रैन नंबर और कहाँ कहाँ इन्वेस्ट हो रहा है, ये सारी चीज़ें इसमें क्लियर दिखाई देंगे आपको। तो आप लोग देख रहे होंगे, अगर आपके पास प्रैन किट हार्ड कॉपी में नहीं है तो आप मेल आईडी पर जाकर के मेल चेक करें, वहाँ से प्रैन नंबर ले करके फिर उसके बाद आप लोग एप्लीकेशन पर वापस आएँ, वहाँ से प्रैन नंबर इंटर करके रीसेट पासवर्ड करें, उसके बाद ओटीपी के माध्यम से आप लॉगिन करें। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, बहुत ही आसान स्टेप्स में आप लोग इसको लॉगिन कर सकते हैं।
यदि आप
अपना इसमें रिसेंट कंट्रीब्यूशन देखना चाहते हैं, अकाउंट डिटेल्स देखना चाहते हैं, सारी चीज़ें आप इसमें देख सकते हैं। जैसे कि आप ये देखिए रिसेंट कंट्रीब्यूशन, यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे, यहाँ रिसेंट कंट्रीब्यूशन लिखा हुआ है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपका कंट्रीब्यूशन रिसेंटली हुआ है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। उसके बाद हम बात करते हैं, अगर आप अपने प्रैन की ई कॉपी आप चाहते हैं, ई प्रैन चाहते हैं, तो आप लोग इस एप्लीकेशन के माध्यम से ई प्रैन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम आपको बताएंगे कि ई प्रैन को आप लोग कैसे डाउनलोड आप लोग देख रहे हैं, आप लोग यहाँ पे सबसे पहले अकाउंट डिटेल्स पे क्लिक करेंगे।
जैसा कि आप लोग।
अकाउंट डिटेल्स पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा। तो आप लोग देख रहे हैं इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा। यहाँ पर आप ये देखिए डाउनलोड ई पैन का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ से आप लोग ई पैन आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो ये कह रहा है do you want to download e PAN, जैसे यस करेंगे तो वैसे ही आपका जो ई प्रैन है वो डाउनलोड हो जाएगा। इस पर आप क्लिक करेंगे और ऊपर देखेंगे सर्च डायलॉग बॉक्स में आ गया है। तो जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे यहाँ पे हमारा ये ई प्रैन डाउनलोड हो गया है। ये देखिए, आप लोग अपना ई प्रैन भी बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं।